भगवान इच्छाओं वास्तविक पश्चाताप, राजा दाऊद परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया है, लेकिन उन्होंने महसूस किया उसकी गलतियों और पछतावा। डॉट राजा दाऊद परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया है, लेकिन उन्होंने महसूस किया उसकी गलतियों और पछतावा। वह रोया भगवान के लिए और कहा, है मुझ पर अनुग्रह कर, हे भगवान के अनुसार करने के लिए अपनी करुणा के अनुसार भीड़ की अपनी निविदा दया, बाहर दाग मेरे अपराधों। मुझे धो अच्छी तरह से मेरा अधर्म दूर कर और शुद्ध से मुझे मेरे पाप के लिए मैं स्वीकार करते हैं अपने अपराधों और अपने पाप हमेशा से रहा है। आपके खिलाफ आप केवल मैंने पाप किया और किया इस बुराई में अपनी दृष्टि है कि आप पाया जा सकता है, बस जब आप बात करते हैं और निर्दोष जब आप न्यायाधीश। देखो मैं आगे लाया था मैं अधर्म और पाप में मेरी मां की कल्पना की। देखो आप आपकी इच्छा सच में आवक भागों के हैं और छिपे हुए भाग में आप करना होगा करने के लिए मुझे जानना ज्ञान है। शुद्ध के साथ मुझे ही सोप और मैं ठहरे, मुझे धो और मैं बर्फ से अधिक श्वेत। मुझे सुन के हर्ष और आनंद है कि हड्डियों आप टूट गया है, हो सकता है आनंद। अपने चेहरे को छिपाने से मेरे पाप है और दाग बाहर सभी मेरे अधर्म के कामों। बनाने में मुझे एक साफ दिल, हे परमेश्वर, और नवीनीकृत एक दृढ़ भावना मेरे भीतर नहीं डाली। मुझे दूर से अपने उपस्थिति और अपने पवित्र आत्मा को मुझसे बहाल करने के लिए मुझे खुशी के अपने उद्धार और बनाए रखने के द्वारा मुझे अपने उदार आत्मा। भजन इक्यावन एक बारह। सबक भगवान दयालु है और वह माफ कर देंगे किसी भी पाप है कि कबूल कर लिया और पछतावा करने से पहले। वास्तव में भगवान पाप से नफरत करता है और वह केवल का जश्न मनाने जो किसी को भी यह अनुज्ञा, हालांकि निर्माता नहीं होगा उपेक्षा एक पापी जो पश्चाताप वह माफ कर दो और क्षमा पछतावा पापियों और वह उन्हें अनुदान समान अधिकारों में अपने राज्य, हालांकि एक पापी जो पश्चाताप करने के लिए मना कर दिया होगा पीड़ित हैं के परिणामों को अपने या उसके कार्यों में नरक की आग है। इसलिए सभी लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं करने के लिए से बचना पाप इतना है कि वे बच सकते हैं। भगवान के आसन्न की निर्णय जल्द ही आ जाएगा पर सभी बेदर्द पापियों। डॉट प्रार्थना। प्रिय भगवान, मैं मानता हूं कि मैं एक पापी हूं जो लायक नहीं किसी भी विशेष आशीर्वाद से आपसे हैं।
मैं के लिए प्रतिबद्ध है, कई अकल्पनीय पापों और मैं हूँ के लिए योग्य नहीं स्वर्ग। हालाँकि मुझे एहसास हुआ कि मेरी गलतियों और आपके लिए आए हैं के साथ एक विनम्र दिल। आज मैं पश्चाताप से अपने पापों और मैं आपसे पूछना के लिए मुझे माफ कर दीजिए। कृपया सभी हटाने के परिणामों पापों से मेरे जीवन को स्वीकार मुझे फिर से एक के रूप में अपनी पसंद के बच्चों और मुझे नहीं अनुग्रह करने के लिए वापस करने के लिए मेरे पुराने पाप। मुझे रखने में खड़े अच्छा विश्वास और मुझे के लिए अर्हता प्राप्त आपके आशीर्वाद में और पृथ्वी पर स्वर्ग जब अंत आता है, मुझ पर भरोसा लोगों के बीच होगा कि स्थायी रूप से रहते हैं आपके साथ स्वर्ग में। के लिए यीशु मसीह के नाम में मेरे अनुरोध। आमीन।